हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे मुंबई का फेमस स्ट्रीट food tawa pulao. Basically ये बड़े बड़े तवों पर बनता है, फ्लैट तवे पर, पर हमारे पास तवा नहीं, हम कढ़ाई में बनाएंगे। और इसमें एक सीक्रेट मसाला डाला जाता है जो मैं आपको बाद में बताऊंगी वो क्या है, उसके बिना Tawa pulao नहीं बनता। ये बासमती चावल है, इसको मैंने स्टार्च निकाल कर बनाया है। और चावल ठंडे होना चाहिए, गरम चावल का Tawa pulao नहीं बनता। इसको कम से कम तीन चार घंटे के लिए ठंडा कर दो, या चाहिए तो ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दो, फिर एकदम खिला खिला आपका पुलाव बनेगा। इसके बाद मैंने एक कढ़ाई ले ली है। जैसा कि मैंने बोला तवे पे बनाया जाता है, अपने पास इतना बड़ा तवा तो रहता नहीं, तो हम कढ़ाई में बनाएंगे। तीन टेबल स्पून ऑयल डाला है, आप इसमें बटर भी डाल सकते हैं। इसके बाद हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच भर के जीरा। ध्यान से देखिए इसमें क्या क्या डलता है। एक हरी मिर्च, एक चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट। इसके बाद में इसको हम हल्का सा भूनेंगे, कोई भी चीज़ हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है। और इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे एक बड़े साइज़ का प्याज, जिसको बारीक बारीक काटना है हमको, और इसको हम इसको डालेंगे और इसको हम हल्का सा भूनेंगे। बहुत ज़्यादा हमें प्याज को भूनना नहीं है, मतलब बिल्कुल स्लाइटली कलर चेंज होगा, बस भुन गया उतना ही चाहिए। इसके बाद हम इसमें एक कटोरी मटर डालेंगे। तो ये मैंने मटर डाल दी है और इसके बाद हम इसको चला देंगे। तो जब तक चलाएंगे जब तक मटर हल्की सी सॉफ्ट नहीं हो जाती है। फ्रोज़न है तो वो पहले से बॉयल रहती है, और अगर कच्ची डाल रहे हैं तो थोड़ा करना पड़ेगा, उबालना पड़ेगा। एक छोटे साइज़ की शिमला मिर्च, आप चाहें तो इसमें गाजर और फ्रेंच बीन भी डाल सकते हैं अगर आपके पास है, नहीं तो ये इतनी सब्जियां एनफ है। अब हम इसको चलाएंगे और इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे बिल्कुल थोड़ा सा नमक। तो ये मैंने नमक डाल दिया है और इसको अब हम चला देंगे। तो इसको चला दीजिए अच्छे से। और इसको क्रंची मंची सब्जियां रखी जाती हैं, बहुत ज़्यादा भुना नहीं जाता ताकि ये सॉफ्ट ना हो जाए। इसके बाद में एक बड़े साइज़ का टमाटर जाएगा इसके अंदर, और टमाटर को हम हल्का सा सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। तो देखिए इस तरह से आप इसको कंटिन्यू चलाते जाइए। थोड़ी देर में टमाटर अपने आप सॉफ्ट हो जाएंगे। नमक इसलिए डाला है ताकि जो भी सब्जियां हैं सब है ना उसमें नमकीन हो जाए, नहीं तो फीकी फीकी लगती हैं। अब इसमें कुछ मसाले जाएंगे, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, मिर्च आप अपने अकॉर्डिंग रख लीजिए, आपको तीखा चाहिए तो फिर थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए। और उसके बाद इसमें जाएगा धनिया आधी छोटी चम्मच, इसमें जाएगा गरम मसाला वन फोर टीस्पून। अब वो सीक्रेट मसाला कौन सा है? वो है पाव भाजी का मसाला। तो ये जाएगा एक बड़ी चम्मच। इसके बिना Tawa pulao बनता ही नहीं है। तो सीक्रेट मसाले का ध्यान रखिएगा कि इसमें पाव भाजी का मसाला हंड्रेड एंड वन परसेंट जाता ही जाता है। अब हम इसको अच्छे से चलाएंगे और थोड़ा सा पानी डालेंगे इसमें। थोड़ा सा मतलब एकदम हल्का सा पानी डालना है, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और अब हम इसे अच्छे से सब्जी को कुक कर देंगे। तो मैंने तो वैसे कई दुकानों पे देखा है कि वो लोग जो पाव भाजी की भाजी रहती है ना, वो भी कई बार इसमें मिक्स कर देते हैं स्वाद लाने के लिए। लेकिन पाव भाजी का मसाला आप इसमें मिला दीजिए, अपने आप ही स्वाद चढ़ जाता है। इसके बाद में इसमें जाएगा उबला हुआ आलू। तो मैंने एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू डाला है। तो जो जो मैं डाल रही हूँ वो इसमें हंड्रेड परसेंट जाता जाता है। इसमें उबला हुआ आलू ही डाला जाता है। और इसको अब हम चला देते हैं। तो देखिए सब्जियाँ भी कुक हो गई हैं अच्छे से। और इसमें अब हम डालेंगे चावल। मैंने हल्का सा नमक डालकर चावल को पकाया था। नमक है उसमें पर हल्का सा है, तो अगर मुझे लगेगा तो मैं नमक डाल दूंगी। और अगर ऐसा लगेगा, क्योंकि पहले भी हमने नमक डाला था, फिर भी हम चेक कर लेते हैं। नहीं, नमक बहुत ही फीके थे चावल, तो मैंने डाल दिया है इसमें नमक ऊपर से। इसके बाद में हम इसको चलाएंगे। हल्के हाथों से चलाइए, एकदम हल्के हाथों से, बहुत हल्के हाथों से, ताकि चावल टूटे नहीं। जो Tawa pulao रहता है ना, चावल देखिए हल्का सा हार्ड रहता है, मतलब कुक रहता है लेकिन हल्का सा हार्ड रहता है और एकदम खिला हुआ Tawa pulao बनता है। ये देखिए, ये है मुंबई का फेमस स्ट्रीट food tawa pulao. Mumbai के हर रेस्टोरेंट, होटल, स्ट्रीट पर हर कहीं आपको ये Tawa pulao मिलेगा। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। तो देखिए एकदम तैयार हो गया है। ये देखिए लग रहा है ना delicious. तो चलिए अब इसमें ऊपर से डालते हैं धनिया। धनिया डालना तो ज़रूरी है, उसके बिना उसमें खुशबू नहीं आएगी। तो डाल दीजिए ढेर सारा धनिया। और कभी आपके पास चावल भी बच गए ना तो भी आप Tawa pulao ट्राई कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा बन जाता है। तो चलिए अब हम इसको निकाल लेते हैं। तो मैं एक आपको प्लेट में सर्व करके बता देती हूँ इसको किस तरह से सर्व किया जाता है।
तो इसको इस तरह से प्लेट में निकाल लीजिए और गर्मा गर्म खाएंगे तो बहुत टेस्टी लगता है ये। और ऊपर से और धनिया डालूंगी थोड़ा सा। और इसके साथ में एक नींबू दिया जाता है, तो जस्ट हाफ नींबू रख देती हूँ। तो Tawa pulao बनकर एकदम तैयार हो गया है। आप इस रेसिपी को ट्राई करिए।